Hello everyone, I hope you all are doing great. तो हमारी जो रिवीजन की लेक्चर सीरीज़ चल रही है उसमें हम एंशिएंट इंडियन आर्किटेक्चर्स डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करने वाले हैं, दैट इज़ Mauryan architecture. चलिए शुरुआत करते हैं और देखते हैं इसकी ओरिजिन कहाँ से हुई थी। सबसे पहले जो Mauryan architecture है वो हमें देखने को मिला था फोर्थ सेंचुरी बीसी से थर्ड सेंचुरी बीसी के बीच में, और इसी समय पर नए रिलीजियस कॉन्शियसनेस निकल कर आए थे, वो थे बुद्धिज़्म और जैनिज़्म। इसका काफ़ी इम्पैक्ट हमें मौर्यन आर्किटेक्चरल स्टाइल में देखने को मिलता है। तो चलिए देखते हैं इसके यूनिक फीचर्स क्या हैं। की इन्फ्लुएंसर्स की बात करें तो पर्शियंस और ग्रीक्स के भी काफ़ी इन्फ्लुएंस इस architecture में हमें देखने को मिलते हैं। तो इस पीरियड में chandragupta maurya जो कि पाटलिपुत्र में थे, उनके समय के थोड़े बहुत ये जो आर्किटेक्चर्स हैं वो देखने को मिलते हैं, वरना ज़्यादातर जो हैं वो अशोकन के टाइम के ही मिलते हैं। तो इसमें अगर architecture को हम क्लासीफाई करें तो ये हैं पैलेसेस, स्तूपास, पिलर्स और caves. ठीक है, आगे देखते हैं। सबसे पहले पाटलिपुत्र के बारे में देखते हैं जो कि मौर्यंस की कैपिटल सिटी थी। तो मेगस्थनीज जो थे उन्होंने एक बुक लिखी थी इंडिका। मेगस्थनीज के बारे में जानेंगे आगे कि ये कौन है। अभी ये देखते हैं कि इन्होंने अपनी बुक जो इंडिका है उसमें पाटलिपुत्र को पाटलिबोथरा के नाम से संबोधित किया था और इसमें डिस्क्राइब किया था कि ये एक पैरेललोग्राम की तरह है ये सिटी। ठीक है, और ये जो सिटी है उसमें चारों तरफ टिम्बर के फोर्टिफिकेशन है। टिम्बर से ये जो सिक्योरिटी के लिए बनाया गया है वो लकड़ी से बनाया गया है, जिसमें कि 570 टावर्स हैं और 64 गेट्स हैं, 64 गेट हैं। ठीक है, अब यहाँ पर एक चीज़ और इन्होंने कही है कि बहुत गहरी, बहुत चौड़ी एक ट्रेंच है, खाई तरी टाइप की एक चीज़ कह सकते हैं इस वॉल के अराउंड, ताकि ये प्रोटेक्ट कर सके लोगों को, बाहर अंदर के जो लोग हैं उनको बाहरी इन्वेजन से प्रोटेक्ट कर सके। ठीक है, और इसे ये कैनल की तरह भी यूज़ करते थे। आगे देखते हैं मटेरियल कौन-कौन सा यूज़ किया इन्होंने। सबसे पहले इनको पता तो था कि ब्रिक्स का यूज़ और स्टोन्स का यूज़ काफ़ी हद तक अपनी चरम पर था, लेकिन वुड जो था वो काफ़ी पॉपुलर था इनके कंस्ट्रक्शन में, ये चीज़ देखी गई है। स्टोन वर्क में ये एक फ्री स्टैंडिंग पिलर्स थे बनाते थे, लंबे लंबे रेलिंग्स होते थे स्तूपास के, थ्रोन्स होती थी और ह्यूज फिगर्स, बड़े बड़े जो फिगर्स थे वो स्टोन से ही बनते थे। तो ये सारे मटेरियल्स यूज़ हुए थे।
आगे देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर्स उस समय की। तो सबसे इम्पॉर्टेंट स्ट्रक्चर और बहुत बड़ा जो पैलेस था chandragupta maurya का, उसके बारे में बात करते हैं। मेगस्थनीस, अभी हमने बात की थी ऊपर, तो ये बेसिकली एक थे ग्रीक एम्बेसडर जो कि सेल्यूकस निकेटर के टाइम पर, सेल्यूकस निकेटर ने इन्हें भेजा था अपने दूत को मौर्यन कोर्ट में, जो कि कहाँ था, कुमराहर में। तो chandragupta maurya का उसने पैलेस को एक मास्टरपीस की तरह डिफाइन किया है अपनी बुक इंडिका में। ओके, तो ये एक लार्ज पैलेस था जो कि लकड़ी से बनाया गया था, बड़ी सी लकड़ी से उसे काट कर बनाया गया था। और ये जो पिलर्स थे पैलेस में वो एक ब्लैक स्पॉटेड बफ सैंडस्टोन से बनाए गए थे। ये जो सैंडस्टोन था वो मोनोलिथिक था, मतलब एक बहुत बड़ा स्टोन था, उसे काव करके बनाया गया था और काफ़ी ये शाइनी भी था, ये चीज़ उन्होंने बताई है। तो ये जो गिल्डेड पिलर्स हैं मौर्यन पैलेस की, वो गोल्डन वाइन्स और सिल्वर बर्ड्स इसमें बने हुए थे। ठीक है, आगे देखते हैं। अब बात करते हैं स्तूपास की। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है, ये आपको याद रखना है। स्तूपास बेसिकली ऐसे डोम शेप्ड के होते थे जो कि ब्यूरियल मॉन्यूमेंट्स रखते थे इनके अंदर, एक तरीके से इन्हें कहा जाता था। और ये वैदिक एरा में भी देखने को मिलते थे, लेकिन ये पॉपुलर हुए ashoka के टाइम पर। ओके, तो ये जो बुद्ध के डिमाइस के बाद ये स्तूपास बनाने शुरू किए गए थे। तो ये जो स्तूपास हैं वो बेसिकली हाउस ऑफ रेलिक्स थे, जिसके इसके जो सेंटर में, सेंटर का जो हॉल है, सेंट्रल हॉल है, उसमें रेलिक्स रखे जाते थे ताकि बुद्ध के को एक तरीके से समर्पित थे और बुद्ध की याद में। तो ये जो रेलिक्स थे वो वैसे तो सब, अ, स्टार्टिंग में कुछ में रखे जाते थे, बाद में सभी स्तूपास में इन्हें रखा जाता था। ओके, आगे देखते हैं। इसकी जो इनर वॉल है स्तूपा की, वो अनबर्न्ड ब्रिक से बनी होती थी, वो, अ, जली हुई नहीं होती थी, पकी हुई ब्रिक्स जो थी वो नहीं हुआ करती थी। और जो आउटर वॉल है इस स्तूपा का, उसमें बर्न्ड ब्रिक्स से कवर्ड किया जाता था इसे, और इसके ऊपर थिक प्लास्टर लगाए जाते थे। अब यहाँ पर एक सर्कुलर टेरेस है, यहाँ पर आप देखेंगे एक यहाँ पर ये दिख रहा होगा सर्कुलर टेरेस, जिसे कहा जाता था मेधी, अभी भी मेधी ही कहते हैं। कार्डिनल गेटवेज हैं, ये जो कार्डिनल गेटवेज हैं जिसे तोड़ना कहा जाता है, तोरनास, और डेकोरेटेड होते हैं ये वुडन अम्ब्रेला से, जिसे यूनिवर्सल सुप्रीमेसी ऑफ धर्मा इसको इस्टेब्लिश करने के लिए ये लगाए जाते हैं। ये यहाँ पर आप देख सकते हैं। आगे चलते हैं। अब बात की जा रही है कि यहाँ पर एक परिक्रमा बनाई गई है स्तूपास की तरफ पे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक है जिसे मेधी कहते हैं, और ये जो आउटर वाला है उसे कहते हैं परिक्रमा। आगे देखते हैं, तो ये जो सबसे फेमस इनमें से अगर स्तूपा कहें तो वो है सांची स्तूपा, जो कि मध्य प्रदेश में है। इसके कुछ फीचर्स जान लेते हैं। सबसे पहले ये हेमिस्फेरिकल डोम है, जैसे कि हमने ऊपर देखा एक सॉलिड स्ट्रक्चर है जिसके अंदर कोई नहीं जा सकता है। ओके, इसमें बहुत सारे पिलर्स हैं, क्रॉस बार्स हैं जो कि वुडन कंस्ट्रक्शन के ऊपर बनाए गए हैं। तो बुद्धिस्ट सिंबल जो हैं उसमें यहाँ पर इनके वॉल्स पे बनाए गए हैं सरफेसेस में। और यहाँ सिंबल्स कौन-कौन से हैं? Lotus, elephant, bull, lion, horse. Okay, Jataka stories जो कि बुद्ध के प्रीवियस बर्थ्स के बारे में बताती हैं, म-, पिछले जन्म की जो स्टोरीज़ हैं वो, वो सब यहाँ पर रो-, लो रिलीफ्स में यहाँ पर पूरी डिटेल के साथ बनाए रखी गई हैं। और हाँ, अशोकन स्तूपा जो है वो काफ़ी फेमस है, लेकिन ओल्डेस्ट स्तूपा अगर आपसे कोई पूछे तो वो है पिपराहवा में, जो कि है उत्तर प्रदेश में। ओके, आगे देखते हैं। अब बात करते हैं पिलर्स की। पिलर्स भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हुआ करते थे, जो कि एक सिंगल स्टोन से निकलकर ये बनाए जाते थे और ashoka के द्वारा इंडिया सब कॉन्टिनेंट में जगह-जगह पर ये रखे गए थे, स्थापित किए गए थे। तो ये जो पिलर हैं वो एक फ्री स्टैंडिंग कॉलम है, जैसा कि आप ये देख सकते हैं। ये लगभग इनकी हाइट होती थी 40 फीट्स और ये किसी स्ट्रक्चर को सपोर्ट करने के लिए नहीं बनाए जाते थे, ये ऐसे ही फ्री स्टैंडिंग रहा करते थे। ओके, अब ये जो पिलर हैं उसके चार इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं। पहला है शाफ्ट, दूसरा है कैपिटल। अब यहाँ पर आप देखते जाइए, ये है शाफ्ट, फिर है कैपिटल, फिर है एबेकस और उसके बाद है एक एनिमल फिगर। ठीक है, ये चार चीज़ें हैं। आइए इसके बारे में थोड़ा डिटेल में जानते हैं। सबसे पहले जो चार पार्ट हैं उसमें शाफ्ट जो है एक मोनोलिथिक कॉलम है, एक बड़े स्टोन से ये जो कॉलम हमने देखा उसको बनाया गया था चुनार सैंडस्टोन से। ये चीज़ आपको याद रखनी है क्योंकि ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, चुनार सैंडस्टोन। ओके, अब ये जो कैपिटल है उसके ऊपर उसको शाफ्ट कहते हैं। ये लोटस कह सकते हैं हम, लोटस को अब अगर उल्टा करके रख दें या फिर बेल शेप्ड कह सकते हैं। इसके बाद है सर्कुलर या फिर रेक्टेंगुलर, कोई भी एक शेप में, उसे कहते हैं एबेकस, जो कि कैपिटल के अबव उसके ऊपर रखा होता है। फिर लास्ट में है एबेकस के ऊपर एक एनिमल फिगर। ठीक है, और यहाँ पर टीचिंग्स ऑफ धम्मा, जो कि बुद्ध के द्वारा जो भी बताए गए ट्रुथ हैं उसको इंस्क्राइब किया जाता है इन पिलर्स में। इन पिलर्स में ये सारी चीज़ें लिखी जाती हैं। ओके, आगे देखते हैं। कुछ पिलर्स जो हैं वो ashoka के पिलग्रिमेज को भी डिस्क्राइब करते हैं कि जहां ashoka पिलग्रिम्स के लिए, पिलग्रिमेज के लिए गए थे उस बुद्धिस्ट सेंटर में भी यहाँ पर रखे गए हैं।
अब आगे बात करते हैं caves के बारे में। caves जो हैं बेसिकली इन्हें कहते हैं रॉक कट मोनास्ट्रीज। यहाँ पर ये जो caves हैं वो क्लिफ्स, बड़ी-बड़ी जो चट्टानें होती हैं, रॉक वॉल्स होते हैं, उनसे उनमें कार्विंग करके बनाए गए हैं। बाहर से ये एकदम सिंपल दिखते हैं स्टाइल में, लेकिन अंदर जो है वो काफ़ी ज़्यादा पॉलिश्ड वॉल्स हैं, मिरर की तरह, और इसमें गेटवेज भी हैं। अब यहाँ पर बात की जा रही है कि ये ज़्यादातर बुद्धिस्ट और जैन कम्युनिटी के जो मॉन्क्स थे उनके रहने के लिए मौर्यन पीरियड में बनाया गया था। अब ये जो caves हैं जैसे बराबर हिल्स, नागार्जुना नागार्जुनी हिल्स जो कि बिहार में है, वहाँ आप देख सकते हैं। फिर आगे बात की गई है जो इंस्क्रिप्शन है वॉल्स में, इंस्क्रिप्शन है वॉल्स में, बारबरा caves में, ये इंडिकेट करते हैं कि ये ashoka ने डेडिकेट किया था आजीविका फॉलोअर्स के लिए। ओके, और ज़्यादातर caves जो हैं बारबरा के, वहाँ पर टू चेम्बर्स हुआ करते थे, दो चेम्बर्स बड़े एक ग्रेनाइट से बनाए गए थे। ओके, आगे देखते हैं। अब देखते हैं सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट इस चैप्टर का, जो कि है सारनाथ पिलर, वाराणसी में है और ये हमारा नेशनल एम्बलम भी है, इसलिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट हो जाता है। ये एम्परर ashoka के द्वारा 273 से 232 बीसी के बीच में ये रखा गया था, ताकि ये बुद्धिस्ट संघा को, ये एक तरीके से उसके फाउंडेशन को रिप्रेजेंट करता है। ये जो पिलर है वो बुद्ध के जो फर्स्ट सरमन हुआ था, हमने पिछले, अ, कई चैप्टर्स में देखा भी है, धर्म चक्र परिवर्तन जिसको कहते हैं, उनकी जो टीचिंग्स हैं, turning of the wheel of law, उसको ये रिप्रेजेंट करता है। ओके, अब ये बेसिकली इसकी हाइट होती है सेवन फीट और यहाँ पर जो लोएस्ट पार्ट है कैपिटल का वो एक इन्वर्टेड लोटस है, जो कि उल्टा कर दें हम किसी लोटस को उसका, अ, उस शेप में है या फिर बेल शेप्ड हम कह सकते हैं। उसके ऊपर यहाँ पर आप देख सकते हैं चार एनिमल्स होते हैं। चार एनिमल्स कौन-कौन से हैं? एक है एलिफेंट, हॉर्स, लायन और बुल। ये चार एनिमल्स यहाँ पर होते हैं, वो पीछे होंगे, आपको दिखाई नहीं देंगे। और फोर लायंस यहाँ पर आप देख सकते हैं, उनका फेस रहता है। और ये रिप्रेजेंट करते हैं ईस्ट, साउथ, वेस्ट और नॉर्थ, जो कि एक वैदिक सिंबल के हिसाब से। तो इस चैप्टर में बस इतना ही। चैप्टर अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। और हाँ, अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much and stay tuned.